जो कोई शनिदेव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। जो कोई शनिदेव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। ये न्याय के हैं देवा मेरे शनिदेव भगवान, वर देते हैं उनको जो करते कर्म महान।
ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय।
बिगड़ी बना देता है सबकी, चिंता हर लेता है उनकी। बिगड़ी बना देता है सबकी, चिंता हर लेता है उनकी। जो करता है मन से याद, जो करता है मन से याद। जो कोई शनिदेव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। जो कोई शनिदेव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। ये न्याय के हैं देवा मेरे शनिदेव भगवान, वर देते हैं उनको जो करते कर्म महान।
ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय।
जो गरीब की सेवा करता शनि बाबा को राजी करता। जो गरीब की सेवा करता शनि बाबा को राजी करता। उनका जीवन देता सवार, उनका जीवन देता सवार। जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। ये न्याय के हैं देवा मेरे शनि देव भगवान, वर देते हैं उनको जो करते कर्म महान।
ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय।
साढ़े साती जिस पे आए, कर्म करे वैसा फल पाए। साढ़े साती जिस पे आए, कर्म करे वैसा फल पाए। शनि का ये ही विधान, शनि का ये ही विधान। जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। ये न्याय के हैं देवा मेरे शनि देव भगवान, वर देते हैं उनको जो करते कर्म महान।
ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय।
जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। जो कोई शनि देव को ध्याता उसका सब संकट कट जाता। ये न्याय के हैं देवा मेरे शनि देव भगवान, वर देते हैं उनको जो करते कर्म महान।
ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय, ॐ शं शनिश्चराय। ॐ शं शनैश्चराय नमः। ॐ शं शनैश्चराय नमः। ॐ शं शनैश्चराय नमः। ॐ शं शनैश्चराय नमः।
आपकी टेढ़ी दृष्टि से तो डरता सकल जहां, आपकी टेढ़ी दृष्टि से तो डरता सकल जहां। न्याय की तुम शान हो, teri jai ho शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान। जय हो शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान।
आपकी टेढ़ी दृष्टि से तो डरता सकल जहान, न्याय की तुम शान हो, teri jai ho शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान।
teri jai ho शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान। सूर्य देव और छाया माँ के पुत्र शनि महाराज, यम और यमुना के भाई चहु और आपका राज। सूर्य देव और छाया माँ के पुत्र शनि महाराज, यम और यमुना के भाई चहु और आपका राज।
चहु ओर आपका राज, चहु ओर आपका राज।
नवग्रहों में आपका, नवग्रहों में आपका सबसे उत्तम स्थान। न्याय की तुम शान हो, teri jai ho शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान।
teri jai ho शनि भगवान, teri jai ho शनि भगवान। कर्मों के अनुसार सभी का करते हो तुम न्याय, न्यायाधीश सच्चे कहलाते करते नहीं अन्याय।
हो कर्मों के अनुसार सभी का करते हो तुम न्याय, न्यायाधीश सच्चे कहलाते करते नहीं अन्याय।
तुम करते नहीं अन्याय, कभी करते नहीं अन्याय।
शत्रु का तुम नाश करो, शत्रु का तुम नाश करो, भक्तों का रखते मान। न्याय की तुम शान हो, तेरी जय हो शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान। काला वस्त्र और तेल आपको जो भी प्राणी चढ़ाता, उस प्राणी के जीवन में कभी कष्ट नहीं है आता। हो काला वस्त्र और तेल आपको जो भी प्राणी चढ़ाता, उस प्राणी के जीवन में कभी कष्ट नहीं है आता।
कभी कष्ट नहीं है आता, उसे कष्ट नहीं है आता।
शर्मा का करते हो हर पल, शर्मा का करते हो हर पल आप प्रभु कल्याण। न्याय की तुम शान हो, तेरी जय हो शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान। जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान।
आपकी टेढ़ी दृष्टि से तो डरता सकल जहान, न्याय की तुम शान हो, तेरी जय हो शनि भगवान।
जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान।
तेरी जय हो शनि भगवान, तेरी जय हो शनि भगवान।
जय गणेश गिरिजा सुवन, मंगल करण कृपाल।
दीनन के दुख दूर करी, की जय नाथ निहाल। जय जय श्री शनिदेव प्रभु, सुनहो विनय महाराज। करहु कृपा हे रवि तनय, राखो जन की लाज। जयति जयति शनिदेव दयाला, करत सदा भक्तन प्रतिपाला। चारि भुजा तनु श्याम विराजै, माथे रतन मुकुट छवि छाजै। परम विशाल मनोहर भाला, टेढ़ी दृष्टि भ्रकुटी विकराला। कुंडल श्रवण चमा चम चमके, हिये माल मुक्तन मणिदम के। कर में गदा त्रिशूल कुठारा, पल बिच करे अरही संघारा। पिंगल कृष्णो छाया नंदन, यम कोणहस्त रौद्र दुख भंजन। सौरी मंद शनि दशनामा, भानुपुत्र पूजहि सब कामा। जा पर प्रभु प्रसन्न हमें जाही, रकहु राव करें क्षण माही।
पर्वत हूँ तृण होई निहारत, तृणहु को पर्वत करी डारत। राज मिलत बन राम ही दीन्हो, कै कई हूँ की मति हर लीन्हो। बनहु में मृग कपट दिखाई, मातु जानकी गई चुराई। लक्षण ही शक्ति विकल करी डारा, मची गादल में हाहाकारा। रावण की गति मति बोराई, रामचंद्र सो बैर बढ़ाई। दियो कीट करी कंचन लंका, बजी बजरंग वीर की डंका। नृप विक्रम पर तुही पगुधारा, चित्र मयूर निगली मैं हारा। हार नौ लखा लाग्यो चोरी, हाथ पैर डरवायो तोरी। भारी दशा निकृष्ट दिखायो, ते लही घर को लहू चलवायो। विनय राग दीपक महकीन्यो, तब प्रसन्न प्रभु हैं सुख दीन्यो। हरिश्चंद्र नृप नारी बिकानी, आपहु भरे डोम घर पानी। तैसे नल पर दशा सिरानी, भूंजी मीन कूद गई पानी।
श्री शंकर ही गहो जब जाई, पार्वती को सती कराई। तनिक विलोकत ही करी रीसा, नभ उड़ी गयो गौरी सुत सीसा। पांडव पर भय दशा तुम्हारी, बची द्रौपदी होती उधारी। कौरव के भी गति मति मार्यो, युद्ध महाभारत करी डार्यो। रवि कह मुख में धरी तत्काला, लेकर कूदी परयो पाताला। शेष देव लखी विनती लाई, रवि को मुख ते दियो छुड़ाई। वाहन प्रभु के साथ सुजाना, जग दिग्गज गर्दभ मृग स्वाना। जम्बुक सिंह आदि नखधारी, सो फल ज्योतिष कहत पुकारी। गजवाहन लक्ष्मी ग्रह आवे, है ते सुख संपत्ति उपजावे। गर्दभ हानि करे बहु काजा, सिंह सिद्ध कर राज समाजा। जम्बुक बुद्धि नष्ट कर डारे, मृग दे कष्ट प्राण संघारे। जब आवही प्रभु स्वान सवार, चोरी आदि होए डर भारी। तैसही चारि चरण यह नामा, स्वर्ण लोह चांदी अरु तामा।
लोह चरण पर जब प्रभु आवे, धन जन संपत्ति नष्ट करावे। समता ताम्र रजत शुभकारी, स्वर्ण सर्व सर्व सुख मंगल भारी। जो यह शनि चरित्र नित गावे, कबहु न दशा निकृष्ट सतावे। अद्भुत नाथ दिखावे लीला, करे शत्रु के नशी बलि ढीला। जो पंडित सुयोग्य बुलवाई, विधिवत शनि ग्रह शांति कराई। पीपल जल शनि दिवस चढ़ावत, दीप तान दे बहु सुख पावत। कहत राम सुंदर प्रभुदासा, शनि सुमिरत सुख होत प्रकाशा। पाठ शनिश्चर देव को की हो भक्त तैयार। करत पाठ 40 दिन, हो भव सागर पार।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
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 जय देव जय देव जय जय शनि देवा। जय जय श्री शनि देव भक्तन हितकारी।
जय जय श्री शनिदेव भक्तन हितकारी।
जय जय श्री शनिदेव भक्तन हितकारी।
जय जय श्री शनिदेव भक्तन हितकारी।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
सूरज के पुत्र प्रभु छाया महतारी।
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 जय देव जय देव जय जय शनि देवा। श्याम अंग वक्र दृष्टि चतुर्भुजाधारी।
श्याम अंग वक्र दृष्टि चतुर्भुजाधारी।
श्याम अंग वक्र दृष्टि चतुर्भुजाधारी। नीलांबर धारनाथ गज की असवारी।
नीलांबर धारनाथ गज की असवारी।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा। किरीट मुकुट शीश सहज दीपत है लीलारी।
किरीट मुकुट शीश सहज दीपत है लीलारी।
किरीट मुकुट शीश सहज दीपत है लीलारी। मुक्तन की माल गले शोभित बलिहारी।
मुक्तन की माल गले शोभित बलिहारी।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा। मोदक मिष्ठान पान चढ़ते हैं सुपारी।
मोदक मिष्ठान पान चढ़त है सुपारी।
मोदक मिष्ठान पान चढ़ते हैं सुपारी। लोहा तिल तेल उड़द महशी अति प्यारी।
लोहा तिल तेल उड़द महशी अति प्यारी।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
जय देव।
जय देव जय जय शनि देवा। देव दनुज ऋषि मुनि सुमिरत नर नारी।
देव दनुज ऋषि मुनि सुमिरत नर नारी।
देव दनुज ऋषि मुनि सुमिरत नर नारी। विश्वनाथ धरत ध्यान शरण है तुम्हारी।
विश्वनाथ धरत ध्यान शरण है तुम्हारी।
जय देव जय देव जय जय शनि देवा।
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 नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभुतम तम नमामि शनैश्चरम, तम नमामि शनैश्चरम। बोलिए नवग्रहों के सरताज भगवान श्री शनिदेव महाराज की। भक्तजनों, नवग्रहों के सरताज भगवान श्री शनिदेव जी की वक्र दृष्टि की कथा आप सभी ने सुनी है, पढ़ी है। वेद पुराणों में इनकी कथाएं वर्णित हैं, परंतु आज मैं आपको भगवान शनिदेव की साढ़े साती की वो पावन कथा सुनाने जा रहा हूं, जिसे सुनकर आपको ज्ञात हो जाएगा कि क्या देव हों, क्या दनुज, क्या मानव, क्या दानव और क्या स्वयं भगवान भी हों, भगवान शनिदेव की साढ़े साती से कोई नहीं बच पाता है। शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
साढ़े साती से ना बच पाए, साढ़े साती से ना बच पाए स्वयं शिव जी भगवान, स्वयं शिव जी भगवान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
कथा कुछ इस प्रकार से है भक्तों। एक दिवस भगवान शिव के कैलाश पर श्री शनिदेव का आगमन हुआ। उन्होंने अपने गुरु भगवान शिव के चरणों की वंदना की और उन्हीं के चरणों में बैठ गए। भगवान शिव ने उनके आने का प्रयोजन पूछा तो शनिदेव ने कहा, प्रभु आप तो जानते हैं कि मेरी साढ़ेसाती हर राशि पर अपना फल दिखाती है, सो कल से मैं आपकी राशि पर आने वाला हूं। बस यही बताने के लिए मैं आपके चरणों में उपस्थित हुआ था। सुनकर भोले शंकर आश्चर्यचकित रह गए और शनिदेव से क्या पूछते हैं, आइए बताता हूं। मैं तो हूं भगवान है शनि, क्या मुझ पर भी आओगे? क्या अपनी साढ़ेसाती का फल मुझको दिखलाओगे? बोले शनि जी सुन लो भगवन, मैं तो सब पर आता हूँ। देव दनुज हो ऋषि मुनि हो, सबको फल मैं दिखाता हूँ। साढ़ेसाती फल पाएगा, साढ़ेसाती फल पाएगा, चाहे स्वयं भगवान हो चाहे स्वयं भगवान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान। इस पर भगवान शिव ने शनिदेव से पूछा कि हे शनि, कल तुम कितनी देर के लिए मेरी राशि पर आओगे? इस पर शनिदेव ने कहा, प्रभु मैं कम से कम 7.5 घड़ी और अधिक से अधिक 7.5 वर्षों तक हर राशि पर रहता हूं, परंतु आप स्वयं भगवान हैं, सो मैं 7.5 घड़ी के लिए कल आप पर अवश्य आऊंगा। इतना कहकर श्री शनिदेव अपने धाम को चले जाते हैं। भोलेनाथ उनके जाने के बाद सोचते हैं कि कैसे शनि की साढ़ेसाती से बचा जाए, और सोचते सोचते उन्हें क्या उपाय सूझा, आइए सुनाता हूं।
कल शनि के आने से पहले मृत्यु लोक चला जाऊंगा। किसी उचित स्थान पे जाके मैं तो कहीं छुप जाऊंगा। शनि मुझे ना ही पाएंगे, मुझको ढूंढ न पाएंगे। साढ़े साती का फल मुझको कैसे वो दिखलाएंगे। इतना सोच के निश्चित हो गए, इतना सोच के निश्चित हो गए स्वयं भोले भगवान, स्वयं भोले भगवान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान। अगले दिवस शिवजी पृथ्वी लोक में आ गए भक्तों। नगर नगर, मंदिर मंदिर, खेत खलिहान, बाग बगीचे सब देख डाले, परंतु कोई उचित स्थान छिपने का ढूंढ नहीं पाए। घूमते घूमते वनों में आ गए भक्तों कि तभी उनके सन्मुख एक हाथी आ गया। अचानक उनके मन में विचार आ गया कि क्यों ना मैं आज सारा दिन हाथी बनकर रहता हूं, इससे शनि मुझे पहचान भी नहीं पाएंगे और ढूंढ भी नहीं पाएंगे। यह सोचकर भगवान शिव ने हाथी का स्वरूप धरा और हाथियों के झुंड में शामिल हो गए। सारा दिन निकल गया भक्तों, परंतु शनिदेव नहीं आए। सांझ के समय भोलेनाथ अपने स्वरूप में आए और शनिदेव के धाम पहुंचे। बोले, शनि देखा ना तुमने, आज तुम मुझे ढूंढ नहीं पाए। भगवन की योनि को छोड़ा, गज की योनि आए हो। यही तो साढ़े साथी मेरी प्रभु समझ ना पाए हो। शिव शंकर को सारी बात ही भक्त समझ में आई थी। जान गए ये दुनिया साढ़े साथी से बचने न पाई थी। शनि देव को दिए शंकर ने, शनि देव को दिए शंकर ने ढेरों फिर वरदान, ढेरों फिर वरदान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
तो देखा ना आपने भक्तों कि चाहे स्वयं भगवान भी क्यों ना हो, श्री शनिदेव की साढ़ेसाती से कोई नहीं बच सकता, क्योंकि स्वयं भगवान शिव ने ही तो उन्हें न्यायाधीश के पद पर बिठाया था। और श्री शनिदेव कर्म फल दाता होने के कारण भक्तों को उनके जीवन में किए अच्छे बुरे कर्मों के अनुसार ही फल प्रदान करते हैं। तो भक्तजनों, यदि आप भी शनिदेव की कृपा पाना चाहते हैं तो शनिदेव के गुण गाते जाइए और जीवन में सदा सदाचार अपनाते हुए अच्छे कर्म करते रहिए। बोलिए भगवान श्री शनिदेव महाराज की। कर्म फलों के दाता शनि जी कर्मों का फल देते हैं। अच्छे कर्म जो करता उनके कष्टों को हर लेते हैं। लोहा तिल और तेल उड़द का हम तो भोग लगाएंगे, चरणों में हम झुक जाएंगे, चंदन तिलक लगाएंगे। परम दयालु परम कृपालु, परम दयालु परम कृपालु, भक्तों शनि भगवान, भक्तों शनि भगवान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।
शनि की कथा बड़ी है महान, शनि की कथा बड़ी है महान।